नमस्कार दोस्तों, NR study e learning platform पर आपका स्वागत है। तो जल्दी से अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर ले और साथ ही बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाएं। तो काफ़ी दिनों बाद इंतज़ार था कि 1500 क्वेश्चन सर कब करवाएंगे, कब करवाएंगे, तो यही इंतज़ार अब पूरा हो चुका है, क्योंकि हमने बीच के अंदर REET की वैकेंसी की जो विज्ञप्ति जारी हुई थी, अभी, अभी तो आई नहीं है, परंतु उसके दौरान हमने REET का जो कोर्सेज है, REET के MCQs है, मनोविज्ञान हिंदी, वो हमने शुरू कर दिए, तो इसका टाइम नहीं मिला पीपीटी बनाने का, तो इस वजह से आज वापस शुरू की है। देखो आपके 1500 क्वेश्चन पक्का मेरा वादा है आपको पूरे करवाकर ही दम लेंगे, और उसके बाद हम ज्योग्राफी जो आपके राजस्थान की ज्योग्राफी है उसका भी करवाएंगे, बस धैर्य रखिएगा। तो आज शुरू कर रहे हैं हम, लगभग चौवालीसवीं क्लास है ये, तो चौवालीसवीं क्लास शुरू हो चुकी है। तो जल्दी से दोस्तों जुड़ जाए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर आप हमें फेसबुक पर लाइव देख रहे हैं तो जल्दी से पेज को फॉलो कर ले और चैनल को सब्सक्राइब कर ले। चैनल का लिंक ऊपर मिल जाएगा आपको। बिल्कुल स्वागत है सभी का, बिल्कुल राम राम, जय श्री कृष्णा, बिल्कुल नमस्ते, बिल्कुल आदाम, बिल्कुल। तो चलते हैं दोस्तों आज के एक अच्छे मोटिवेशन के साथ क्लास की शुरुआत करते हैं। लगभग 3-4 दिनों बाद आज राजस्थान जीके की वापस क्लास को शुरू किया है, तो बिल्कुल चाहे 1-2 दिन लग जाए परंतु आपके क्वेश्चन पूरे ज़रूर होंगे, क्योंकि ये चल रहे हैं हमारे 1500 क्वेश्चन की सीरीज़ और लगभग आपके पटवारी के एग्जाम में और कांस्टेबल के एग्जाम में मान के चलेगा इनमें से 80% सवाल आपको देखने को मिलेंगे, मान के चलेगा, क्योंकि हमने लगभग आपको पहले बता रखा है कि लगभग हमने 4-5 क्लासें ली थी, तो उसके अंदर अगर 15-16 क्वेश्चन मिल सकते हैं तो मान के चलिए आराम से मिलेंगे। तो चलते हैं दोस्तों एक नए जोश के साथ, बिल्कुल जल्दी से दोस्तों एक तो निवेदन है कि जल्दी से इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। चलो भाई एक अच्छे मोटिवेशन के साथ क्लास की शुरुआत करते हैं कि रहा संघर्ष की जो चलता है, रहा संघर्ष की जो चलता है वही संसार को बदलता है। रहा संघर्ष की जो चलता है वही संसार को बदलता है। जिसने रातों में जंग जीती है, जिसने रातों में जंग जीती है, सूर्य बनकर वही निकलता है, सूर्य बनकर वही निकलता है। ऐसा नहीं कि आप पूरी रात पढ़ते रहे, वही कहने का तात्पर्य है कि मेहनत की रातों से जिसने जंग जीती है अक्सर सूर्य बनकर वही निकलता है। इस जिंदगी में ये जो आपको कुछ पल का कुछ पल का मानव जीवन मिला है, इसे इतना संघर्षशील बना दीजिए कि आने वाला वक्त आपके व्यक्तित्व को याद करे कि वो बंदा था और वास्तव में कुछ कर गया। तो ऐसे नए जोश के साथ आगे बढ़ते रहे। आपका लक्ष्य आपका इंतजार कर रहा है, लक्ष्य के पास आप ना जाए, लक्ष्य आपके पास जाए, ऐसा कुछ करके दिखाए। तो चलते हैं दोस्तों, पेज को फॉलो कर लीजिएगा, टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिएगा। चलते हैं दोस्तों क्वेश्चन की ओर। राजस्थान के आज चलेंगे हम प्रदेश में, राजस्थान प्रदेश में जो ऊर्जा संसाधन है उनके बारे में बात करेंगे। तो चलते हैं दोस्तों क्वेश्चन की ओर। तो ये लीजिएगा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके किस कहां पर आ चुका है, स्क्रीन पर आ चुका है। जल्दी से जुड़ जाए दोस्तों, पहले सो बिल्कुल शेयर कर दीजिएगा। बिल्कुल स्वागत है, स्वागत है सभी का।
तो आपके स्क्रीन पर क्वेश्चन है, राज्य में जन मंगल कार्यक्रम का प्रमुख उद्देश्य है। आपको बताना है कि राज्य में जन मंगल कार्यक्रम का उद्देश्य क्या है, ये आपको बताना है। तो ऑप्शन ए है यहाँ पर ग्रामीण क्षेत्रों में लोगों को रोजगार उपलब्ध कराना। ऑप्शन बी है ग्रामीण क्षेत्रों में स्थानीय युवाओं की मदद से साक्षरता का अलख जगाना। ऑप्शन सी है प्रत्येक गांव में परिवार नियोजन अपनाने वाले आदर्श दंपतियों का चुनाव करना। ऑप्शन डी है दंपतियों को परिवार कल्याण के अंतराल साधनों के उपयोग को बढ़ावा देना एवं इन साधनों को उपलब्ध कराना। तो दोस्तों जल्दी से आंसर बता दीजिएगा। बिल्कुल, एक तो आप बहुत कंजूसाई करते हैं, आप कमेंट तो करते हैं परंतु वीडियो शेयर नहीं करते हैं। ऐसा तो है नहीं कि भाई कुछ लग रहा है, कुछ लग तो नहीं रहा है ना। अगर पीपीटी बनाने में वक्त लग रहा है तो इतना सहयोग तो आप भी कर सकते हैं कि वीडियो को उठाकर शेयर कर सकते हैं, है ना। बिल्कुल शेयर कर दीजिएगा। बिल्कुल मुझे लगता है आप जरूर शेयर करेंगे, बिल्कुल मुझे पूर्ण पूर्ण विश्वास है, क्योंकि आप हमारे परिवार के सदस्य हैं, एनआर STUDY के परिवार के सदस्य हैं। बिल्कुल तो बता दीजिएगा जल्दी आंसर। बिल्कुल स्वागत है आपका। चलो भैया आंसर आपको बता देते हैं। ऑप्शन फोर इसका करेक्ट आंसर होगा, दंपतियों को परिवार कल्याण के अंतराल साधनों के उपयोग को बढ़ावा देना एवं इन साधनों को उपलब्ध कराना। तो राज्य में जो जन मंगल कार्यक्रम का प्रमुख उद्देश्य क्या है, तो दंपतियों को परिवार कल्याण के अंतराल साधनों के उपयोग को बढ़ावा देना एवं इन साधनों को उपलब्ध कराना। क्योंकि आपके कांस्टेबल के एग्जाम भी आने वाले हैं तो इन क्वेश्चनों को पढ़ के जाए, फिर आप मिलान करना कि वास्तव में मेरे जितने भी अभी पंद्रह सौ क्वेश्चन होंगे तो उनमें से मिलान करना कि कितने क्वेश्चन मिल रहे हैं। मेरा वादा है कि आपको लगभग 80% सवाल तो वहां से मिलेंगे। चलो चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। बिल्कुल स्वागत है जिन्होंने ऑप्शन डी आंसर दिया, बिल्कुल आपका जवाब करेक्ट है। तो ये लीजिएगा, आपके स्क्रीन पर अगला क्वेश्चन आ चुका है। बिल्कुल तो जल्दी बता दें आंसर। क्वेश्चन है आपके सामने, राज्य का सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व जयपुर जिले में है, वहां प्रति वर्ग किलोमीटर जन घनत्व कितना है। अच्छा क्वेश्चन, वो तो सभी को पता है कि राज्य का सबसे ज्यादा घनत्व कहाँ है, जयपुर का है। तो आपको बताना है कि प्रति वर्ग किलोमीटर जन घनत्व कितना है, ये आपको बताना है। प्रति वर्ग किलोमीटर जन घनत्व जल्दी बताओ। ऑप्शन ए है तीन सौ चौरासी, ऑप्शन बी है चौदह सौ सॉरी चार सौ चौदह और ऑप्शन सी है चार सौ इकहत्तर और ऑप्शन डी है पाँच सौ पंचानवे। जल्दी बताए करेक्ट आंसर क्या होगा इसका, करेक्ट आंसर जल्दी बता दे जल्दी। देखो आंसर आपका जल्दी से आ जाना चाहिए। कितना है जनघनत्व, आपको बताना है कि जनघनत्व कितना है, जल्दी। चलो दोस्तों आपको करेक्ट आंसर बता देते हैं कि जनघनत्व की दृष्टि से आपका जो ऑप्शन फोर राइट होगा कितना है यहाँ पर देखिएगा जयपुर जिले में है, वहाँ प्रति वर्ग किलोमीटर लगभग पाँच सौ पंचानवे किलोमीटर जनघनत्व है, यानी एक किलोमीटर में लगभग पाँच सौ पंचानवे आदमी रहते हैं, है ना, बिल्कुल। और वैसे आपको पूछा जाए कि अधिकतम वहाँ की जनसंख्या कितनी है जयपुर की, तब कितना होगा, आपको बता रखा है। जयपुर की जनसंख्या कितनी है लगभग, लगभग आपके जयपुर की जनसंख्या है सड़सठ लाख छब्बीस हजार एक सौ इकहत्तर, यह है आपके जयपुर की जनसंख्या। पहले स्थान पर तो आता है जयपुर, उसके बाद आता है जोधपुर, और जोधपुर की कितनी है जनसंख्या, छत्तीस लाख सत्तासी हजार एक सौ पैंसठ, है ना, छत्तीस लाख एट्टी सेवन, है ना, और वन सिक्सटी फाइव। तो आपके लगभग छत्तीस लाख सत्तासी हजार एक सौ पैंसठ है आपके किसकी है जनसंख्या, जोधपुर की। और तीसरे स्थान पर है आपका अलवर, है ना। तो ये जनसंख्या के मामले में है, बिल्कुल। तो चलते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर। बिल्कुल स्वागत है आपका, बिल्कुल बिल्कुल। चलो जिन्होंने ऑप्शन फोर आंसर दिया बिल्कुल आपका जवाब करेक्ट है। तो चलते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर। ये रहा आपके स्क्रीन पर अगला क्वेश्चन। तो राज्य में सर्वाधिक महिला साक्षरता वाले जिले घटते हुए क्रम में आपको बताने हैं। देखो साथ में ऊर्जा संसाधन भी आपके चल रहे थे, दो तीन क्वेश्चन आपके जो पिछले क्लास के अंदर जनगणना के चल रहे थे तो वो भी दो तीन शामिल हो गए, तो कोई प्रॉब्लम नहीं। जल्दी बताया करेक्ट आंसर। आपको बताना है कि राज्य में महिला साक्षरता घटते हुए क्रम में बताना है। ऑप्शन ए है अजमेर कोटा झुंझुनू, ऑप्शन बी है कोटा जयपुर झुंझुनू, और ऑप्शन सी है उदयपुर जयपुर जोधपुर, ऑप्शन डी है कोटा झुंझुनू सीकर। जल्दी बता दीजिएगा महिला घनत्व, सॉरी महिला साक्षरता वाले जिले वो भी घटते हुए क्रम में है ना, जल्दी। चलो भाई करेक्ट आंसर बता देते हैं। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर होगा। ऑप्शन बी यहाँ पर करेक्ट आंसर है, यानी कोटा आता है एक नंबर पे। और कितनी है महिला आपकी साक्षरता दर कोटे की? कोटा की लगभग पैंसठ पॉइंट नाइन प्रतिशत है ना, बता देना मैंने आपको पैंसठ पॉइंट नाइन है कोटा की, और जयपुर की है आपके चौंसठ पॉइंट जीरो प्रतिशत है, यानी चौंसठ प्रतिशत है। और झुंझुनू की कितनी है? लगभग इकसठ प्रतिशत है आपके झुंझुनू की, है ना, पैंसठ चौंसठ और इकसठ, यह है आपका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी यहाँ पर महिला साक्षरता की दर से। और अगर पुरुष की बात की जाए तो कहाँ की है सबसे ज़्यादा पुरुष की? देखो पुरुष की है आपके झुंझुनू की, एक नंबर पे है झुंझुनू की 86.9 प्रतिशत, और दूसरे स्थान पर आता है कोटा पुरुष के मामले में, और तीसरे स्थान पर है जयपुर। चलो बिल्कुल चलते हैं दोस्तों, बिल्कुल बिल्कुल स्वागत है आपका। चलो भाई समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है? बिल्कुल स्वागत है आपका। तो लीजिएगा अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुका है, बिल्कुल। तो ये रहा आपके स्क्रीन पर अच्छा सा क्वेश्चन, जल्दी से इसका आंसर बता दीजिएगा। क्वेश्चन क्या कह रहा है कि जनगणना 2011 के निम्न आंकड़ों को सुमेलित कीजिए। जनगणना 2011 के निम्नलिखित आंकड़ों को सुमेलित कीजिए। देश का कितना है जनघनत्व, फिर राजस्थान का, फिर राजस्थान में, फिर न्यूनतम। तो सामने दे रखा है दो दोस्तों एक जनघनत्व बावन पॉइंट सड़सठ जनसंख्या घनत्व प्रतिशत, और ये तीन सौ बयासी महिला साक्षरता और धौलपुर लिंगानुपात। जल्दी बताओ करेक्ट आंसर, जल्दी से करेक्ट आंसर बता दीजिएगा क्या होगा इसका करेक्ट आंसर।
चलो बता दे। बिल्कुल करेक्ट आंसर की बात की जाए तो ऑप्शन सी यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। तो सी के अंदर देखिएगा अ का तीन नंबर है, यानी देश का तीन सौ बयासी महिला साक्षरता दर है, और देश का मतलब राजस्थान का देश में तीन सौ बयासी ये आपका महिला साक्षरता दर है, ठीक है। और ये देखिएगा राजस्थान का यहाँ पर दो सौ एक जनसंख्या घनत्व है, ठीक है। और राजस्थान में अगला है आपका राजस्थान में बावन पॉइंट सड़सठ प्रतिशत जनसंख्या घनत्व प्रतिशत है, ठीक है। और आगे बात करते हैं न्यूनतम, तो न्यूनतम की बात की जाए तो ये आपके धौलपुर का लिंगानुपात है ना। तो ये है आपके, एक बार वापस मिलान कर लीजिएगा, अगर कोई कंफ्यूजन हो तो आप कमेंट करके बता सकते हैं ना, बिल्कुल। चलो दोस्तों चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। बिल्कुल स्वागत है आपका, स्वागत है। चलो अब आ चुका है अच्छा क्वेश्चन आपके सामने। राजस्थान में 2011 की जनगणना में पुरुष जनसंख्या का प्रतिशत कितना था? 2011 की जनगणना में पुरुष जनसंख्या प्रतिशत कितना था? ऑप्शन ए इक्यावन पॉइंट जीरो छः प्रतिशत, ऑप्शन बी बावन पॉइंट जीरो छः प्रतिशत, ऑप्शन सी तिरपन पॉइंट जीरो छः प्रतिशत, ऑप्शन डी है चौपन पॉइंट जीरो छः प्रतिशत। जल्दी बताओ। देखो आंसर आ जाना चाहिए, बिल्कुल करेक्ट आंसर आ जाना चाहिए। बिल्कुल स्वागत है आपका, स्वागत है। आपको बताना है जनसंख्या, वो भी पुरुषों की है ना। जल्दी बताएं करेक्ट आंसर, जल्दी जल्दी। स्वागत है आपका, बिल्कुल बिल्कुल स्वागत है आपका, जल्दी बताएं आंसर, बिल्कुल बिल्कुल। चलो भाई आपको करेक्ट आंसर बता देते हैं कि कितना था। तो ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर होगा बावन पॉइंट जीरो छः प्रतिशत है ना, बावन पॉइंट जीरो छः प्रतिशत यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। चलो भाई चलते हैं, बिल्कुल स्वागत है जिन्होंने ऑप्शन बी आंसर दिया, बिल्कुल आपका स्वागत है, बिल्कुल। तो ये लीजिएगा अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुका है। चलो क्वेश्चन है आपके सामने, वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार जनसंख्या के मामले में राजस्थान का कौन सा स्थान है? अच्छा क्वेश्चन है। वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार जनसंख्या के मामले में राजस्थान का कौन सा स्थान है? ऑप्शन ए छठा, ऑप्शन बी सातवां, ऑप्शन सी आठवां, ऑप्शन डी नौवां। ये क्वेश्चन पिछली कक्षा में आ चुका है, फिर भी आप बताएं आंसर क्या होगा इसका, जल्दी बताओ कौन सा स्थान है? इंडिया में है ना। जनगणना के अनुसार जनसंख्या के मामले में राजस्थान का कौन सा स्थान है? इंडिया में है ना, आठवां स्थान है। करेक्ट आंसर ऑप्शन सी होगा इसका, आठवां स्थान है। चलो चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। बिल्कुल स्वागत है आपका, ऑप्शन सी यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। तो ये रहा आपके स्क्रीन पर अगला क्वेश्चन। देखो क्वेश्चन है आपके सामने, वर्ष 2001 से 2011 के दशक में किस जिले की जनसंख्या में न्यूनतम वृद्धि दर दर्ज की गई? न्यूनतम वृद्धि दर दर्ज की गई, ये आपको बताना है, जल्दी बताएं, जल्दी करेक्ट आंसर बताएं। ऑप्शन ए ए है यहाँ पर जैसलमेर, बाड़मेर, गंगानगर, धौलपुर।
जल्दी बताएं, जल्दी बताएं दोस्तों क्या होगा इसका करेक्ट आंसर की बात की जाए तो कौन सा होगा? बिल्कुल स्वागत है, स्वागत है, बिल्कुल। चलो बता देते हैं, ऑप्शन सी यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा, ऑप्शन सी यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा, है ना। तो कहाँ पर न्यूनतम वृद्धि दर दर्ज की गई? तो आपका गंगानगर यहाँ पर। देखो अगर बात की जाएगी अधिकतम न्यूनतम और कितनी थी बताओ मुझे, गंगानगर की कितनी थी न्यूनतम? दस प्रतिशत है ना, दस प्रतिशत है ना, ध्यान रखिएगा। गंगानगर की थी आपके दस प्रतिशत। और अगर यहाँ पर पूछ लेता अधिकतम, तो अधिकतम वृद्धि दर आपके बाड़मेर की है, ध्यान देना, क्योंकि अधिकतम और न्यूनतम ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछ सकते हैं कि तो न्यूनतम है गंगानगर की, ठीक है, और धौलपुर की आपके नहीं है, यहाँ पर ऑप्शन सी है ना, गंगानगर की है दस प्रतिशत। बाड़मेर की कितनी है? बाड़मेर की है सबसे अधिक, मतलब अधिकतम है उसकी कितनी है? बत्तीस पॉइंट पाँच प्रतिशत है ना, बाड़मेर की है बत्तीस पॉइंट पाँच प्रतिशत और गंगानगर की है दस प्रतिशत। याद हो गया? चलो भाई याद हो गया तो चलते हैं। बिल्कुल स्वागत है, स्वागत है, बेफिक्र होकर आराम से पढ़िएगा, मन लगाकर, बिल्कुल एकदम कड़क सीधे होकर बैठ जाए और अपने आंसर देते रहे बिल्कुल। चलो भाई ऐसा नहीं कि बीच बीच में व्हाट्सएप खोल रहे हो, नहीं, केवल क्लास चल रही है तो क्लास पर ध्यान दें। देखो क्वेश्चन है आपके सामने कि वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा राज्य दशकीय वृद्धि के मामले में राजस्थान से आगे है? अच्छा क्वेश्चन है कि वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा राज्य दशकीय वृद्धि के मामले में राजस्थान से आगे है? अरे ये तो थोड़े बहुत क्वेश्चन है, दस बारह क्वेश्चन होंगे चलो जनगणना के, उसके बाद वाले जो क्वेश्चन आ रहे हैं आपके राजस्थान में ऊर्जा संसाधन के आ रहे हैं बिल्कुल। तो ऑप्शन ए है यहाँ पर उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश और ऑप्शन बी है बिहार, ऑप्शन सी है मध्य प्रदेश, ऑप्शन डी है यहाँ पर महाराष्ट्र। वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा राज्य दस के वृद्धि के मामले में राजस्थान से आगे है? चलो बता देते हैं, ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर होगा, ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर है भाई बिहार। तो बिहार आपका राजस्थान से भी आगे है दस के वृद्धि के मामले में, बिल्कुल क्या बात है। ऑप्शन बी यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा, बिल्कुल स्वागत है आपका। चलो भाई बिल्कुल ऑप्शन बी जिन्होंने आंसर दिया बिल्कुल स्वागत है आपका। चलते दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर, यार आपके स्क्रीन पर अगला क्वेश्चन। चलो क्वेश्चन है आपके सामने 2001 2011 में, 2001 और 2011 में जनसंख्या में न्यूनतम वृद्धि दर दर्ज करने वाले तीन जिले वृद्धि दर के बढ़ते क्रम में बताना है आपको। वृद्धि दर के बढ़ते क्रम में घुमा दिया क्वेश्चन, हम्म चलो बताओ जल्दी से। ऑप्शन ए है झुंझुनू राजसमंद धौलपुर, ऑप्शन बी है गंगानगर झुंझुनू पाली, ऑप्शन सी है राजसमंद झुंझुनू चित्तौड़गढ़, ऑप्शन डी है राजसमंद धौलपुर चित्तौड़गढ़। जल्दी बताओ भाई, वृद्धि दर के बढ़ते क्रम में बताना है न्यूनतम, न्यूनतम वृद्धि दर यानी वृद्धि दर के बढ़ते हुए कदम में क्रम में आपको बताना है, पहले छोटा फिर बड़ा ऐसे, पहले न्यूनतम फिर थोड़ा अधिकतम ऐसे बताना है, ठीक है। जल्दी बताओ, जल्दी बताए करेक्ट आंसर क्या होगा। चलो क्या बात है, चलो बता देते हैं करेक्ट आंसर। मैंने अभी बताया था, अभी अभी हाल ही में क्वेश्चन गया है गंगानगर, गंगानगर के बाद झुंझुनू, झुंझुनू के बाद पाली। तो मैंने बताया था न्यूनतम किसका, गंगानगर का, अधिकतम था आपके बाड़मेर का, मैंने बत्तीस पॉइंट पाँच बताया था, गंगानगर का दस प्रतिशत बताया था। और झुंझुनू का कितना है यहाँ पर, झुंझुनू का याद कर लेना है ग्यारह पॉइंट सात प्रतिशत है, ग्यारह पॉइंट सात है झुंझुनू का, और अपने पाली है ग्यारह पॉइंट नौ है नहीं, तो दस, ग्यारह पॉइंट सात और ग्यारह पॉइंट नौ तो हो गए आपके बढ़ते हुए कदम में, बढ़ते हुए दर में। चलो बिल्कुल बिल्कुल ऑप्शन बी यहाँ पर करेक्ट आंसर है, जिन्होंने आंसर दिया बिल्कुल स्वागत है, स्वागत है, बिल्कुल बिल्कुल। चलो भाई अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। ये रहा आपके स्क्रीन पर अगला क्वेश्चन। तो क्वेश्चन है आपके सामने, 2001-2011 के दौरान जनसंख्या में सर्वाधिक वृद्धि दर वाले चार जिले वृद्धि दर, दर के घटते क्रम में। क्या और कंफ्यूज कर रहे हैं आज तो सर, क्वेश्चन पता नहीं कैसे ला रहे हैं। बिल्कुल देखो आ रहे हैं जैसे आ रहे हैं, तो बताओ जल्दी से, सर्वाधिक वृद्धि दर वाले चार जिले वृद्धि दर के घटते क्रम में आपको बताना है। बताओ वृद्धि दर, यहां पर वृद्धि दर की बात हो रही है, ध्यान देना। ऑप्शन ए है बीकानेर, जैसलमेर, बाड़मेर, जयपुर। ऑप्शन बी बाड़मेर, जैसलमेर, जोधपुर, जयपुर, जैसलमेर, बीकानेर, गंगानगर, बाड़मेर, और ऑप्शन डी है जयपुर, बीकानेर, बाड़मेर, जैसलमेर। जल्दी बताओ, अरे जल्दी बताओ रे, करेक्ट आंसर क्या होगा? चलो भाई करेक्ट आंसर बता देते हैं आपको, ऑप्शन बी करेक्ट आंसर होगा इसका, ऑप्शन बी करेक्ट आंसर होगा, बाड़मेर, जैसलमेर, जोधपुर, जयपुर। तो बाड़मेर का कितना था मैंने आपको बता दिया था बत्तीस पॉइंट पाँच प्रतिशत। जैसलमेर में कितनी हुई दस की वृद्धि, तो ध्यान दीजिएगा इकतीस पॉइंट आठ प्रतिशत। जोधपुर में कितनी हुई सत्ताईस पॉइंट सात प्रतिशत। जयपुर में कितनी हुई छब्बीस पॉइंट दो प्रतिशत। सारे बता दिए, बताऊं बाड़मेर का बत्तीस पॉइंट पाँच, चार बार बोल चुका हूं मैं आज की क्लास में, और जैसलमेर का इकतीस पॉइंट आठ और जोधपुर का है अपने सत्ताईस पॉइंट सात, है ना, यह वो है आपके बिल्कुल ऑप्शन बी यहाँ पर करेक्ट आंसर है। चलते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर, बिल्कुल स्वागत है आपका। तो भाई ये रहा आपके स्क्रीन पर अगला क्वेश्चन, टॉप क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है। बिल्कुल अगली क्लास में हम टॉपर्स का नाम लेंगे, आज काफ़ी दिनों बाद क्लास हुई थी तो इसलिए हमने टॉपर्स का नाम नहीं लिया। बिल्कुल चलो अगली क्लास में बिल्कुल लेंगे, बिल्कुल सभी अपने आंसर देते रहे। राजस्थान का प्रथम पवन, अब देखो आ चुके हैं आपके ऊर्जा संसाधन, है ना, मैंने कहा था भाई ऐसे जैसे क्वेश्चन है, तो क्वेश्चन है आपके सामने, राजस्थान का प्रथम पवन ऊर्जा संयंत्र स्थापित किया गया, कहाँ स्थापित किया गया पवन ऊर्जा संयंत्र? अच्छा जबरदस्त क्वेश्चन, जल्दी बताओ। ऑप्शन ए है Jaisalmer, option B Dholpur, option C Barmer, option D Bikaner. जल्दी बताओ करेक्ट आंसर, जल्दी बताओ करेक्ट आंसर क्या होगा।
चलो भाई करेक्ट आंसर आपको बता देते हैं क्या होगा इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए, राजस्थान का प्रथम पवन ऊर्जा संयंत्र आपके जैसलमेर में स्थापित किया गया। अगर जैसलमेर में देखो भारत का भी ध्यान देना, भारत का भी प्रथम पवन ऊर्जा जो पार्क है कहाँ का? गाड़ी काटा, ठीक है। भारत का जो प्रथम ऊर्जा पार्क है गाड़ी काटा, ये आपके कहाँ के कपड़ा जिला आंध्र प्रदेश में स्थापित किया गया है। तो ध्यान देना भारत का ही दूसरा पवन ऊर्जा पार्क, भारत का ही दूसरा जो पवन ऊर्जा पार्क है वो कौन सा, मैं आपको बता देता हूँ, लोदरवा, लोदरवा पार्क है ना, लोदरवा ऊर्जा पार्क है, ये आपके जैसलमेर जिले में स्थापित किया गया है। ये कौन सा है? भारत का दूसरा है। और प्रथम कहाँ है? गाड़ी काटा, ये आपके कड़प्पा जिला आंध्र प्रदेश में है ना, बिल्कुल। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए, पवन ऊर्जा संयंत्र कहाँ स्थापित किया गया? ऑप्शन ए राजस्थान में जैसलमेर में ना। और अगर इंडिया में बात करें तो ये आपके है आंध्र प्रदेश के अंदर स्थापित किया गया। तो ये थे आपके क्वेश्चन। बिल्कुल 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 स्वागत है आपका। बिल्कुल अगर आपको इसी के दौरान पूछ लिया जाए जैसलमेर जिले से संबंधित कि प्राकृतिक गैस पर आधारित राजस्थान का जो प्रथम विद्युत संयंत्र है वो कहाँ पर स्थापित किया गया है, तो ध्यान देना रामगढ़ के अंदर है ना। रामगढ़ के अंदर कौन सा? शक्ति परियोजना के तहत। किस परियोजना के तहत? शक्ति परियोजना के तहत राजस्थान का प्रथम विद्युत संयंत्र भी आपके जैसलमेर जिले में रामगढ़ के अंदर स्थापित किया गया। और जो आप बोल रहे हैं ना प्रथम पवन ऊर्जा संयंत्र, ये कब किया गया था स्थापित, ये भी आपको मैं बता देता हूँ। ये देखो ये किया गया था आपके 1999 में, है ना, 1999 में ये आपके अमर सागर में किया गया। कहाँ किया गया? अमर सागर में। ध्यान देना कहाँ किया गया? अमर सागर में किया गया, ठीक है। चलो इसके साथ मैं और बता देता हूँ, सबसे जो बड़ा पवन ऊर्जा संयंत्र है वो आपके सोडा गांव में। सबसे बड़ा पवन ऊर्जा संयंत्र आपके कहाँ है? सोडा गांव। ध्यान दीजिएगा कौन सा गांव? सोडा गांव। तो आपको आराम से याद हो गया होगा बिल्कुल। देखो एक एक क्वेश्चन आज थोड़ी व्याख्या के साथ चल रहे हैं बिल्कुल, क्योंकि ऊर्जा संसाधन वाला जो टॉपिक है बिल्कुल जबरदस्त इंपॉर्टेंट है। चलो क्या बताया था आपको, पवन ऊर्जा संयंत्र नाइनटीन नाइन डबल नाइन है ना, 1999 में स्थापित किया गया अमर सागर जैसलमेर में, है ना। और जो आपका प्रथम पवन ऊर्जा पार्क है वो आपका गाड़ी काठा आंध्र प्रदेश में है, जबकि दूसरा आपके राजस्थान के अंदर है कौन सा? लोदरवा जैसलमेर जिले में। चलो हो गया, चलो चलते हैं भाई। और इसीलिए आपको पता है जैसलमेर को पंखों की नगरी के नाम से जाना जाता है। देखो पवन ऊर्जा संयंत्र के माध्यम से ही वहां पर अधिक अत्यधिक जो पवन ऊर्जा संयंत्र है, तो इसलिए जैसलमेर को क्या कहा जाता है? पंखों की नगरी। ध्यान दीजिएगा जैसलमेर को क्या कहा जाता है? पंखों की नगरी के नाम से भी जाना जाता है। चलो भाई चलते हैं। और अगर आपको पूछ ले कि प्रथम पवन ऊर्जा परियोजना का जो निजी क्षेत्र की जो प्रथम परियोजना है वो कहाँ की है, तो आपके जैसलमेर के अंदर ही बाड़ा गांव की है। कहाँ की है? बाड़ा गांव। चलो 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 ज़्यादा बोरिंग नहीं करेंगे, बिल्कुल अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। बिल्कुल बिल्कुल मुझे बिल्कुल बिल्कुल चलो अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुका है। राजस्थान में जो आपके नेफ्था एवं गैस आधारित विद्युत संयंत्र जो संयंत्र स्थित है वो कहाँ है? अच्छा क्वेश्चन है, क्योंकि ऊर्जा संसाधन वाले जो टॉपिक है थोड़े हम विस्तार से पढ़ेंगे तो अच्छा, ज़्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि इसके क्वेश्चन आपको देखने को ज़रूर मिलेंगे।
राजस्थान में नेप्ता एवं गैस आधारित विद्युत संयंत्र स्थित है। ऑप्शन ए अलवर में है, या ऑप्शन बी भरतपुर में है, option C Banswara, option D Dholpur. तो जल्दी बताओ करेक्ट आंसर क्या होगा इसका। क्वेश्चन अच्छा है, बिल्कुल जबरदस्त क्वेश्चन है, जल्दी बताओ भाई करेक्ट आंसर क्या होगा। इसके बारे में और बताऊंगा मैं आपको। और मैं बता दूं ये क्वेश्चन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। वास्तव में आपको देखने को मिल सकता है कि राजस्थान में नेप्ता पर एवं नेप्ता एवं गैस पर आधारित विद्युत संयंत्र। चलो बता देते हैं करेक्ट आंसर ऑप्शन डी है यहाँ पर धौलपुर में। जिन्होंने धौलपुर आंसर दिया बिल्कुल आपका स्वागत है, धौलपुर में है। और कितने मेगावाट इसकी क्षमता कितनी है भाई? ये जो नेप्ता एवं गैस आधारित तो जो संयंत्र स्थापित किया गया है ना धौलपुर के अंदर, इसकी क्षमता कितनी है? इसकी क्षमता है भाई लगभग 130 मेगावाट की क्षमता है। कहाँ कहाँ? ये धौलपुर के अंदर है। कौन सा? नेप्ता एवं गैस आधारित विद्युत संयंत्र। याद कर लो, साथ साथ में याद होना चाहिए बिल्कुल, क्योंकि ऐसा नहीं है आपको बार बार देखने की जरूरत ना पड़े, पहली बार में याद हो जाए। नेप्ता एवं गैस आधारित जो विद्युत संयंत्र है वो आपके धौलपुर के अंदर है। कहाँ पर है? धौलपुर के अंदर है। और इसकी जो क्षमता है वो 130 मेगावाट है। चलो बिल्कुल याद हो गया। चलो भाई चलता है अगले क्वेश्चन की ओर। बिल्कुल स्वागत है आपका। चलो भाई यार आपके स्क्रीन पर अगला क्वेश्चन। क्वेश्चन है राजस्थान में अंता गैस विद्युत केंद्र किस जिले में स्थित है? राजस्थान में अंता, ये भी इंपॉर्टेंट है भाई, अंता वाला कई एग्जामों में पूछा गया है। अंता गैस विद्युत केंद्र किस जिले में है? ऑप्शन ए है कोटा, ऑप्शन बी है ये झालावाड़ नहीं है झालावाड़ है ना, ऑप्शन सी है राजसमंद, ऑप्शन डी है बारां। जल्दी बताए करेक्ट आंसर क्या होगा इसका, जल्दी जल्दी बताए भाई दोस्तों क्या होगा करेक्ट आंसर इसका। अंता गैस विद्युत केंद्र कहाँ है बताओ जल्दी से। चलो भाई करेक्ट आंसर आपको बता देते हैं, ऑप्शन फोर इसका करेक्ट आंसर होगा। अंता गैस विद्युत जो केंद्र है वो आपके राजस्थान के बारां जिले के अंदर है। और यहीं पर एक और है, कौन सा? कौन सा? Chhabra thermal power project. Chhabra thermal power project, ध्यान देना यह इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा गया क्वेश्चन है कि छबड़ा थर्मल पावर प्रोजेक्ट कहाँ है, तो ये भी बारां के अंदर है। और ये कौन सा है? ये राज्य का तीसरा सुपर थर्मल पावर है छबड़ा, है ना। छबड़ा है जो आपके बारां जिले के अंदर है, राज्य का तीसरा सुपर थर्मल पावर स्टेशन है। और किस पर आधारित है ये? आपके तरल इंजन, मतलब तरल ईंधन पर आधारित है ना, ध्यान देना तरल ईंधन पर आधारित है। कहाँ पर है? बारां के अंदर। कौन सा? छबड़ा, बिल्कुल। और जो कवई विद्युत परियोजना है ये भी कहाँ की है? कवई भी आपके बारां जिले की है, कवई विद्युत परियोजना, ठीक है, बिल्कुल बिल्कुल। और राजस्थान का तीसरा सबसे बड़ा जो बिजली घर है वो कहाँ पर है आपके? तीसरा सबसे बड़ा बिजली घर मोतीपुरा चौकी गांव छबड़ा बारां में के अंदर है। मोतीपुरा मोतीपुरा के अंदर कहाँ पर, गांव कौन सा, छबड़ा गांव बारह, है ना, तीसरा सबसे बड़ा बिजली घर। चलो भाई चलते हैं दोस्तों, बिल्कुल एक और बता देते हैं, अभी हाल ही में आपको पता होगा कि मुख्यमंत्री अशोक गहलोत द्वारा इन दोनों इकाइयों का यहाँ पर लोकाम जो यहाँ पर अभी लोकार्पण किया गया था 30 जून 2019 को, है ना। ये आपके किस किस का, ये छबड़ा का भी किया गया, ठीक है, कवई विद्युत परियोजना, ठीक है, छबड़ा, ये छबड़ा बारह का किया गया है ना, बारह के अंदर किया गया था, बिल्कुल। चलो चलते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर। बिल्कुल स्वागत है आपका, ज़्यादा आपको कंफ्यूज नहीं करेंगे, बिल्कुल। चलो भाई क्वेश्चन है आपके सामने, बिल्कुल अगर कोई कंफ्यूजन हो तो बेफिक्र होकर आराम से आप कमेंट कर सकते हैं, बिल्कुल स्वागत है आपका। भारत में सौर ऊर्जा उत्पादन में वर्तमान में राजस्थान की स्थिति क्या है? अच्छा क्वेश्चन है कि बिल्कुल सौर ऊर्जा उत्पादन में वर्तमान में राजस्थान की स्थिति क्या है? ऑप्शन एक नंबर पे है, दो नंबर पे है, तीन नंबर पे है, चार नंबर पे है। बिल्कुल सौर ऊर्जा का बहुत ज़्यादा ट्रेंड चल रहा है, क्योंकि बिजली के बिल तो वैसे ही आपको पता है कितने क्या आ रहे हैं, आ रहे हैं ना। देखो बिल्कुल सबसे ज़्यादा गर्मी हमारे राजस्थान में पड़ती है, तो बिल्कुल सौर ऊर्जा उत्पादन कहाँ होगा, राजस्थान में सबसे ज़्यादा होगा, तो एक नंबर पे है भाई, सौर ऊर्जा के मामले में एक नंबर पे है राजस्थान, है ना। चलो भाई चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। बिल्कुल स्वागत है आपका। हाँ बिल्कुल ऑप्शन ए जिन्होंने आंसर दिया, बिल्कुल स्वागत है आपका। अगले क्वेश्चन है आपके सामने कि राजस्थान में ऊर्जा विकास अधिकरण की स्थापना हुई, राजस्थान में ऊर्जा विकास अधिकरण की स्थापना कब हुई? उन्नीस सौ सड़सठ, उन्नीस सौ पिचासी, उन्नीस सौ साठ, उन्नीस सौ पिचहत्तर। बताओ भाई, 1967, 1985, 1960 और 1975। जल्दी बताओ करेक्ट आंसर। कब हुई, कब हुई भाई? चलो भाई बता देते हैं, करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी, यहाँ पर 1985 के अंदर हुई थी। और मैं आपको बता दूं कि ये आपके राजस्थान में ऊर्जा विकास अधिकरण की स्थापना हुई थी 1985 में, ठीक है। बिल्कुल बिल्कुल स्वागत है आपका, स्वागत है। चलो भाई चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। बिल्कुल स्वागत है आपका। 1985 के अंदर हुई थी राजस्थान में ऊर्जा विकास अधिकरण की स्थापना। और ध्यान दीजिएगा ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है कि राजस्थान में ऊर्जा विकास अधिकरण की स्थापना कब हुई थी। चलो भाई ऑप्शन बी करेक्ट आंसर है, बिल्कुल। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। ये रहा आपकी स्क्रीन पर अगला क्वेश्चन। और ध्यान दीजिएगा ये क्लास आपके फेसबुक पर ओनली फॉर 30 मिनट या 31-32 मिनट चलेगी। अगर आप इस क्लास को पूरा देखना चाहते हैं और बाकी भी जो ऑलरेडी क्लासें और बची हुई है वो सब देखना चाहते हैं तो प्लीज़ जल्दी से आप यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और चैनल का लिंक आपको ऊपर मिल जाएगा। एक तो वीडियो को आप शेयर नहीं करते हैं, शेयर करते रहे। बिल्कुल स्वागत है आपका।
राजस्थान में ऊर्जा की धारित शक्ति ताप ऊर्जा का लगभग अनुपात कितना है? आपको बताना है कि राजस्थान में ऊर्जा की धारित शक्ति ताप ऊर्जा का लगभग अनुपात कितना है। ऑप्शन ए लगभग सत्तर प्रतिशत, ऑप्शन बी लगभग उन्नबे प्रतिशत, लगभग अस्सी प्रतिशत, लगभग छियासी प्रतिशत। बताओ भाई जल्दी बताया जाए करेक्ट आंसर क्या होगा इसका। बिल्कुल स्वागत है आपका। राजस्थान में ऊर्जा की धारित शक्ति ताप ऊर्जा का लगभग कितना अनुपात है? देखो भाई इंपॉर्टेंट क्वेश्चन चल रहे हैं सभी के सभी। चलो भाई करेक्ट आंसर आपको बता देते हैं, अस्सी प्रतिशत लगभग है ना, अस्सी प्रतिशत कितना है, अस्सी प्रतिशत। चलो ऑप्शन सी यहाँ पर करेक्ट आंसर है बिल्कुल। चलो भाई चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। यह आपके स्क्रीन पर अगला क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन है आपके सामने, राजस्थान का एकमात्र परमाणु विद्युत गृह स्थित है। वाह भाई क्या जबरदस्त क्वेश्चन है कि परमाणु विद्युत गृह कहाँ स्थित है। ऑप्शन है Chittorgarh, option B Jaisalmer, option C Barmer, option D Jodhpur. बताओ जल्दी से क्या होगा करेक्ट आंसर। परमाणु विद्युत गृह, और परमाणु विद्युत गृह बता दीजिएगा क्या होगा इसका करेक्ट आंसर। चलो भाई करेक्ट आंसर आपको बता देते हैं, ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर होगा, चित्तौड़गढ़ के अंदर है ना। कहाँ है? बिल्कुल चित्तौड़गढ़ के अंदर है। तो बिल्कुल आपको बता देते हैं कि चित्तौड़गढ़ के अंदर है कौन सा, रावतभाटा। तो ध्यान देना एक और कि राजस्थान में जो सौर ऊर्जा पर आधारित प्रथम जो दूरदर्शन केंद्र है ना, वो भी कहाँ पर है? सौर ऊर्जा पर आधारित प्रथम दूरदर्शन केंद्र रावतभाटा के अंदर है। रावतभाटा कहाँ है आपके? चित्तौड़गढ़ के अंदर है। कहाँ है? चित्तौड़गढ़ के अंदर है। और राजस्थान अणुशक्ति संयंत्र ये भी कहाँ है आपके? चित्तौड़गढ़, चित्तौड़गढ़ के अंदर है। ठीक है, ध्यान देना, राजस्थान अणुशक्ति संयंत्र कहाँ है? चित्तौड़गढ़ के अंदर है। ये राजस्थान का तो प्रथम है और देश का दूसरा। कौन सा? पहला कौन सा है आपके? तारापुर महाराष्ट्र के अंदर है, है ना। और दूसरा कौन कहाँ पर हो जाएगा आपके? ये आपके चित्तौड़गढ़, तारा चित्तौड़गढ़, चित्तौड़गढ़ के अंदर है रावतभाटा, है ना। तो ये किसके सहयोग से? देखो कर्नाटक के सहयोग से 16 दिसंबर 1973 में रावतभाटा उदय रावतभाटा चित्तौड़गढ़ के अंदर स्थापित किया गया है ना। और यहाँ पर यूरेनियम, जो यूरेनियम के भंडार है वो है, ठीक है, और नाभिकीय ऊर्जा पर आधारित है ये, बिल्कुल। चलो भाई चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। बिल्कुल स्वागत है आपका। चलो भाई ये रहा आपके स्क्रीन पर क्वेश्चन। क्वेश्चन है आपके सामने कि विश्व का सबसे बड़ा सोलर पार्क कहाँ है? क्या बात है, कमेंट करते रहो, बिल्कुल कमेंट, कमेंट आ जाना चाहिए बिल्कुल। हमारे तो क्या है, बोलते बोलते बैटरी डाउन हो जाती है कभी कभार, है। आपकी ऊर्जा डाउन नहीं होनी चाहिए बिल्कुल, हमारी भी नहीं होगी बिल्कुल। स्वागत है। विश्व का सबसे बड़ा सोलर पार्क है, अच्छा क्वेश्चन है। ऑप्शन ए जोधपुर के अंदर है, बांसवाड़ा, जालोर या नागौर। विश्व का सबसे बड़ा सोलर पार्क कि भाई सोलर पार्क कहाँ है?
जल्दी बताओ भाई करेक्ट आंसर। विश्व का सबसे बड़ा सोलर पार्क है आपके जोधपुर के अंदर, विश्व का सबसे बड़ा solar park Jodhpur, option A यहाँ पर करेक्ट आंसर है, बिल्कुल है ना। चलो एक मजे वाली बात है कि आपको पता है राजस्थान का प्रथम सौर ऊर्जा फ्रिज कहाँ है? राजस्थान का प्रथम सौर ऊर्जा फ्रिज यानी सौर ऊर्जा से चलने वाला फ्रिज, तो ध्यान देना ये भी जोधपुर के अंदर है। और किस गांव में है? बालेसर गांव में। और कब स्थापित किया गया था? 1984 से 85 में स्थापित किया गया है ना, ठीक है। और राजस्थान में प्रथम सौर ऊर्जा आधारित लगभग कितना 140 मेगावाट विद्युत संयंत्र कहाँ पर है? मथानिया गांव के अंदर है। कहाँ है? मथानिया गांव के अंदर है। चलो इसी के साथ और जोधपुर के बारे में आपको बता देता हूँ कि राजस्थान में तीसरी पवन ऊर्जा संयंत्र आपके फलोदी गांव के अंदर है। कहाँ है? फलोदी गांव। चलो भाई चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। बिल्कुल स्वागत है आपका। बिल्कुल क्वेश्चन कैसा लग रहा है आपको? बिल्कुल बेफिक्र होकर आराम से कमेंट करते रहिएगा, बिल्कुल बिल्कुल नए जोश के साथ, उमंग के साथ आगे बढ़ते रहें। पश्चिमी राजस्थान में ऊर्जा के गैर परंपरागत स्रोत के विकास की विपुल संभावना है। पश्चिमी राजस्थान में ऊर्जा के गैर परंपरागत स्रोत के विकास की विपुल संभावना है। सौर ऊर्जा, प्राकृतिक ऊर्जा, बायोगैस, पवन ऊर्जा। अच्छा क्वेश्चन, आपको क्षेत्र देखो कौन सा कह रहा है, पश्चिमी। तो पश्चिम के अंदर आपको सबसे ज़्यादा क्या मिलेगा? हैं, क्या मिलेगा पश्चिम के अंदर? हीरे जवाहरात, तो फिर मोबाइल टावर, डाटा, बताओ जल्दी क्या होगा करेक्ट आंसर। भाई बिल्कुल बिल्कुल सब लो तावड़ो करने पड़े, पश्चिमी साइड पड़े, पश्चिमी राजस्थान में पड़े तो बिल्कुल क्या मिलेगा भाई? सौर ऊर्जा, बिल्कुल सौर ऊर्जा है ना, तभी तो राजस्थान का नंबर वन है सौर ऊर्जा में, है ना। बिल्कुल करेक्ट आंसर ऑप्शन ए है। क्या नहीं खींचे एकलिया का बट फौजी रहे नहीं रेगिस्तान में आपके मिट्टी से इतनी गर्मी पड़ती है कि पापड़ सिक जाते हैं। चलो भाई चलते हैं ऑप्शन ए। जिन्होंने ऑप्शन ए आंसर दिया बिल्कुल आपका स्वागत है। चलते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर। ये रहा आपके स्क्रीन पर अगला क्वेश्चन। देखो क्वेश्चन है, भारत का पहला परमाणु परीक्षण कहाँ किया गया था? अच्छा क्वेश्चन कि भारत का पहला परमाणु परीक्षण कहाँ किया गया? ऑप्शन है बीकानेर, बाड़मेर, पोखरण, जालोर। बीकानेर, बाड़मेर, पोखरण, जालोर। जल्दी से बता दीजिए कहाँ है, बताओ। बिल्कुल सभी को पता होना चाहिए कहाँ किया गया भाई, कहाँ किया गया। तो ऑप्शन सी यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। कहाँ किया गया? पोखरण के अंदर है ना, पोखरण है ना। चलो भाई चलते चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। ये रहा आपके बिल्कुल ऑप्शन सी यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। जिन्होंने ऑप्शन सी आंसर दिया बिल्कुल आपका स्वागत है। तो चलते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर। ये रहा आपके स्क्रीन पर अगला क्वेश्चन। चलो क्वेश्चन है आपके सामने, राजस्थान सरकार द्वारा पहली बार सौर ऊर्जा नीति घोषित की गई, कब की गई आपको बताना है। ऑप्शन है 2009 में, 2010 में, 2011, 2013।
देखो राजस्थान सरकार द्वारा पहली बार सौर ऊर्जा नीति, अच्छा क्वेश्चन है, सौर ऊर्जा नीति कब की गई, जल्दी बताओ। चलो भाई आपको करेक्ट आंसर बता देते हैं, ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर होगा, 2011 में की गई है ना, 2011 में सौर ऊर्जा नीति, पहली बार सौर ऊर्जा नीति 2011, ध्यान दीजिएगा ना, ये करंट के क्वेश्चन है तो पूछ सकते हैं बिल्कुल। चलो भाई चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर, बिल्कुल ठीक है। और एक और आपको बता देता हूँ, अभी राजस्थान की जो रिफाइनरी है ना उसका उद्घाटन कब किया गया था मोदी जी के द्वारा? तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 16 जनवरी 2018 को राजस्थान रिफाइनरी लिमिटेड की 9 मिलियन टन वार्षिक क्षमता से राजस्थान रिफाइनरी परियोजना का शुभारंभ किया था। तो ये भी आप ध्यान रखें, करंट के क्वेश्चन है, पूछ सकते हैं। कब? 16 जनवरी 2018 को, है ना। तो ये भी क्वेश्चन आप ध्यान रखें बिल्कुल। चलो भाई चलते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर, बिल्कुल स्वागत है आपका, बिल्कुल बिल्कुल। चलो भाई आपके सामने क्वेश्चन है कि राजस्थान में हीलियम गैस कहाँ मिलती है? राजस्थान में जो हीलियम गैस है वो कहाँ मिलती है? ऑप्शन ए गोटारू, नोखा, पोखरण या फलोदी। जल्दी बताओ भाई करेक्ट आंसर क्या होगा? हीलियम गैस, जल्दी बताओ भाई करेक्ट आंसर क्या होगा। चलो बता देते हैं आपको करेक्ट आंसर क्या होगा इसका। ऑप्शन ए गोटारू के अंदर मिलती है, है ना। ऑप्शन ए यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा, बिल्कुल स्वागत है आपका, बिल्कुल जिन्होंने ऑप्शन ए आंसर दिया बिल्कुल स्वागत स्वागत। चलो भाई चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। ये रहा आपके स्क्रीन पर अगला क्वेश्चन, राजस्थान में तेल एवं प्राकृतिक गैस विशाल मात्रा में मिलता है। अच्छा क्वेश्चन, राजस्थान में तेल एवं प्राकृतिक गैस विशाल मात्रा में कहाँ मिलता है? Option A Udaipur, option B Jaipur, option C Jaisalmer, option D Pali. Rajasthan में तेल एवं प्राकृतिक गैस विशाल मात्रा में कहाँ मिलता है? बताओ जल्दी। मैंने इसके बारे में आपको बताया था, ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर होगा भाई, जैसलमेर है ना। मैंने आपको बताया ना अभी कि जो प्राकृतिक गैस पर आधारित राजस्थान का प्रथम विद्युत संयंत्र कहाँ पर है? रामगढ़। और किस परियोजना के तहत है? शक्ति परियोजना के तहत, है ना। तो बिल्कुल जैसलमेर के अंदर मिलते हैं, बिल्कुल बिल्कुल स्वागत है आपका। चलो ऑप्शन सी यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा, बिल्कुल स्वागत है आपका। चलो भाई चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर, बिल्कुल स्वागत है स्वागत है। चलो भाई अगला क्वेश्चन है आपके सामने, 50 मेगावाट की एशिया की सबसे बड़ी सौर ऊर्जा परियोजना किस राज्य में कार्यान्वित है? Option A Gujarat, option B Rajasthan, ये राजा राजस्थान नहीं है राजस्थान और महाराष्ट्र और केरल। थोड़ी मिस प्रिंटिंग हो जाती है जब पीपीटी बनाते हैं तो बिल्कुल।
बिल्कुल भाई, क्या बात है, कमेंट नहीं आ रहे, कमेंट आना चाहिए स्पीड में, वो भी नए जोश के साथ, नई उमंग के साथ आगे बढ़ते रहिएगा। बिल्कुल option B Rajasthan correct answer होगा। बिल्कुल, तो राजस्थान यहाँ पर करेक्ट आंसर है। तो चलते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर। बिल्कुल ऑप्शन बी जिन्होंने आंसर दिया, बिल्कुल स्वागत है आपका। चलो भाई, ये रहा आपके स्क्रीन पर अगला क्वेश्चन। गिरल परियोजना किससे संबंधित है? अच्छा क्वेश्चन, गिरल परियोजना किससे संबंधित है? ऑप्शन ए ताप विद्युत, प्राकृतिक गैस, बायोगैस या सौर ऊर्जा। गिरल, गिरे नहीं गिरल है ना, फिर बताएंगे कहाँ से है ये, है ना। चलो बता देते हैं, करेक्ट आंसर होगा ताप विद्युत से, है ना, ताप विद्युत। देखो मैं बता देता हूँ, गिरल परियोजना ताप विद्युत से है। और ये गिरल परियोजना कहाँ का है भाई? बाड़मेर का है, ध्यान देना, गिरल परियोजना बाड़मेर की है, नहीं गिरल या इसको और क्या बोलते हैं, लिग्नाइट थर्मल पावर प्रोजेक्ट विद्युत संयंत्र, ठीक है। और राजस्थान का प्रथम लिग्नाइट, जो लिग्नाइट पर आधारित जो बिजली घर है वो आपके जनवरी 2007 में, जनवरी 2007 में थुम्बली गांव शिव तहसील बाड़मेर में जर्मनी की के एल एफ कंपनी के सहयोग से स्थापित किया गया था। कब? 2007 में जो जर्मनी की एक कंपनी है के एल एफ के द्वारा कहाँ, शिव तहसील बाड़मेर के अंदर स्थापित किया गया। चलो भाई चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। और बाड़मेर से रिलेटेड एक इंपॉर्टेंट आपको क्वेश्चन बता देता हूँ, महत्वपूर्ण। देखो बाड़मेर में तेल निकालने का जो काम है वो के एन किस कंपनी के द्वारा किया जाता है? के एन कम के एन इंजरी, के एन इंजरी कंपनी के द्वारा किया जाता है या इसके द्वारा कार्य किया जाता है ना, के एन इंजरी है ना। तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है तो मैंने आपको बता दिया। चलो चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। बिल्कुल स्वागत है आपका, बिल्कुल बिल्कुल। चलो भाई, रावत भाटा में राजस्थान अणुशक्ति परियोजना की स्थापना किस देश के सहयोग से हुई? रावत भाटा में राजस्थान अणुशक्ति परियोजना की स्थापना किस देश के सहयोग से हुई? ऑप्शन ए है यहाँ पर अमेरिका, रूस, कनाडा और चीन। मैंने अभी आपको बता रखा है रावत भाटा वाला तो, हाँ रावत भाटा चित्तौड़गढ़ वाला अभी मैंने आपको बताया था, बताओ जल्दी। बिल्कुल करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी, कनाडा के सहयोग से नहीं हुई क्या? कनाडा के सहयोग से हुई थी ना राजस्थान अणुशक्ति संयंत्र, मैंने आपको बताया था। राजस्थान का प्रथम और देश का दूसरा है ना, बिल्कुल प्रथम, देश का प्रथम कौन सा है? तारापुर महाराष्ट्र में। चलो भाई चलते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर। ऑप्शन सी यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। चलो भाई चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। ये रहा आपके स्क्रीन पर अगला क्वेश्चन। बीकानेर नागौर बेसिन में ऑयल इंडिया लिमिटेड द्वारा खोजे गए नए तेल, क्या बात है, सो गए क्या सभी? क्वेश्चन आने आंसर आना चाहिए फटाफट। बीकानेर नागौर बेसिन में ऑयल इंडिया लिमिटेड द्वारा खोजे गए नए तेल को कौन सा नाम दिया गया? बीकानेर बाड़मेर सॉरी बीकानेर नागौर बेसिन में ऑयल इंडिया लिमिटेड द्वारा खोजे गए नए तेल को कौन सा नाम दिया गया? ऑप्शन है पूनम, सूरतगढ़, लुदरवा या प्रोजेक्ट।
चलो आपको बता देते हैं करेक्ट आंसर इसका। देखो भैया ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर होगा पूनम, है ना। चलो भाई ऑप्शन ए यहाँ पर करेक्ट आंसर है, बिल्कुल स्वागत है आपका। चलते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर। ये रहा भाई अगला क्वेश्चन आपके सामने। राजस्थान में सुपर क्रिटिकल तापीय विद्युत गृह स्थित है। सुपर क्रिटिकल तापीय विद्युत गृह, ऑप्शन है सूरतगढ़, चित्तौड़गढ़, जोधपुर, बाड़मेर। चलो भाई बता देते हैं करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए सूरतगढ़ के अंदर है भाई। और सूरतगढ़ कहाँ है भाई? गंगानगर के अंदर है, सबको पता होना चाहिए। और इसी को क्या कहते हैं? सूरतगढ़ सुपर थर्मल पावर संयंत्र, है ना, ठीक है। और राजस्थान का प्रथम सुपर थर्मल पावर प्लांट व सबसे बड़ा तरल ईंधन या लिग्नाइट आधारित बिजलीघर कहाँ है आपके? श्री गंगानगर के अंदर ही है, सूरतगढ़, है ना। गांव कौन सा है? ठुकराना। गांव कौन सा है वहाँ पर? ठुकराना गांव के अंदर है, ठीक है। चलो भाई चलो चलते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर। बिल्कुल बिल्कुल स्वागत है आपका। तो ये रहा आपके स्क्रीन पर अगला क्वेश्चन। राज्य में वर्तमान में प्राकृतिक गैस की उपलब्धि वाला जिला कौन सा है? ऑप्शन है जालोर, बाड़मेर, उदयपुर, जोधपुर। देखो जैसलमेर के बाद नंबर किसका आता है आपको बता दो जल्दी से, उसके पास वाला ही आएगा ना। अरे बाड़मेर, बाड़मेर करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी। बिल्कुल स्वागत है, स्वागत है। चलो भाई आज का आखिरी सवाल आपके स्क्रीन पर आ चुका है। तो क्वेश्चन है, लगभग 1200 क्वेश्चन हमने पूरे कर लिए हैं। राज्य का पहला 21 मेगावाट का राणा प्रताप सागर बिजलीघर की स्थापना कब हुई? उन्नीस सौ बावन, उन्नीस सौ छप्पन, उन्नीस सौ साठ, उन्नीस सौ चौसठ। जल्दी बताओ। राणा प्रताप सागर, जल्दी बताओ भाई। चलो भाई करेक्ट आंसर बता देते हैं, ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर होगा उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी में हुई थी, है ना। ऑप्शन बी यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। बिल्कुल स्वागत है, स्वागत है। चलो भाई आज के लिए इतना ही। हमारी क्लास आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। इसी प्रकार आपका जो ये प्यार है वो देते रहे और वीडियो को शेयर करते रहे। हमारे साथ बने रहने के लिए आपका धन्यवाद। जल्दी से पेज को फॉलो कर ले, टेलीग्राम से जुड़ जाए और चैनल को सब्सक्राइब कर ले। धन्यवाद आपका एक बार फिर।